हेलो गॉइज आप देख रहे हैं अपना चैनल बीटिफल फ्लावर एंड क्यूट फिशेज तो आज हमें एक नए टॉपिक के साथ आए हैं यह है टेट्रसाइक्लिन 500 एमजी अगर आप फिश को पालते हो तो उसमें कई सारी बीमारिया लग जाती हैं कई सारी बीमारिया जै लग सबढ़न से लग देखना पड़ैया कि आपकी बीमारिया पांची है ब्लैक स्अब से आपको वाट चैंज करना फिर्स फिर उसके बाद आपको उसमें मेडिसन आडरेक्ट मेडिसन मता कीजिए है फेली उसमें मेडिसन को गोल के रख दीजिए लग वाटर मट form टेंक म कर आप ऐबाद वाटर एड कर दो और जो भी एक की फिस है उसे को आप बिल्कुल सैपरेट अगर देजिये और अगर आपको इस आपकी सारीी फिस को बीमारिया यहीं थो आप यह तो आप यह टैंग में डाल सकते जों अगर आपकी एक टेंक में अपने एड़ कर दीजिए और आपको टेंपरेचर 28 डिगरी सल्सेस रिफना है तो आप इसे बहुत अच्छे से यूज कर सकते हैं अगर आपके मचलियों कुछ बीमारी है जैसे कि वाइड स्पोर्ट, डेड स्पोर्ट, ब्लैक स्पोर्ट, फंगस, मचलियार पड़ जाती है और उसे बैक्टिरी इंफेक्शन हो जाता है तो इन सबी चीज़े के लिए आप ये यूज कर सकते हैं और इस्ट्रक्शन बहुत अच्छे से सुनिए तो सबसे पहले आपको इस मेडिशन, हाफ मेडिशन को पर लिटर, वो पर गेलन, 10 गेलन में आपको यूज करना है ये हाफ मेडिशन, 10 गेलन में और 10 gallon, 1 gallon जो होता है अपना 3.5 या 4 liter मान लीजिए आप तो आपको ये medicine, half medicine 10 gallon में use करना है तो आप इन सभी बिमारियों के लिए एक और medicine बताता हूं मैं उसका नाम है Amox 500 उसे भी आप use कर सकते हैं इन सारी बिमारियों के लिए ये medicine भी बहुत अच्छी है तो इसको आप use कर सकते हैं पर instruction आप बिल्कुल केरफूल होके ध्यान से फॉलू कीजिए तो आसा करता हूं आपको ये वीडियो चड़ाय होगा जाहिन